So hi guys welcome back to VRIDOW GAMING. आज मैं आपके लिए लाया हूँ एक नया वीडियो। उसमें बताऊंगा कौन सी एसएमजी सबसे बेस्ट है FREE FIRE में। एसएमजी का मतलब होता है सब मशीन गन। तो टोटल FREE FIRE में चार सब मशीन गन्स है। तो मैं आपको दिखाता हूँ वो कौन कौन सी है, कैसे यूज़ करते हैं और कौन सी सबसे बेस्ट है। तो वीडियो एकदम एंड तक देखना, अच्छा लगे तो लाइक बटन दबा देना और सब्सक्राइब भी कर देना। सपोर्ट करो गाइस, बहुत ज़रूरत है। Thank you.
सबसे पहली सब मशीन गन जो है वो है यूएमपी। ये यूएमपी मेरी सबसे फेवरेट सब मशीन गन है। आ, इसमें क्या है, इसका रेट ऑफ फायर बहुत हाई है। सो अगर क्लोज कॉम्बैट में है तो आप इसको इजीली यूज़ कर सकते हो और इसमें सब अटैचमेंट्स भी है। सो यूएमपी लो, फोर एक्स का स्कोप लगाओ, रॉक आप रॉक कर सकते हो। इसमें आप फोर ग्रिप लगा सकते हो, मैगजीन बढ़ा सकते हो, मजल लगा दो, साइलेंसर लगा दो। ये एक परफेक्ट सब मशीन गन है गन है for fighting in long range long ranges and short ranges. But इसका एक थोड़ा सा प्रॉब्लम है कि ये लॉन्ग रेंजेस में इसका रिकॉइल थोड़ा थोड़ा ज़्यादा हो जाता है, तो वो थोड़ा शॉट मिस कर सकता है। तो जो सेकेंड सब मशीन गन है वो है एम पी फाइव। तो एम पी फाइव एक एकदम बैलेंस सब मशीन गन है। सो, इसका डैमेज भी एकदम बैलेंस है, रेंज भी एकदम मिड है, इसका मैगजीन भी एकदम मिडल में, ना मैगजीन बहुत ज़्यादा ना मैगजीन बहुत कम। इसका रेट ऑफ फायर एक एस एम जी है तो ऑफकोर्स ज़्यादा ही है, रीलोड स्पीड भी ज़्यादा है, एक्यूरेसी भी इसका एकदम बैलेंस। तो ये इन ऑल एकदम बेसिक गन है। इसमें सब अटैचमेंट भी बैठ जाते हैं, scope, magazine, foregrip, muzzle, silencer सब कुछ। तो ये भी एक बहुत इफेक्टिव गन है अगर आपको क्लोज रेंज में कॉम्बैट करना है या दूर से कॉम्बैट करना है। बहुत अच्छी गन है यूज़ करोगे तो। तो थर्ड है, ये मेरी ऑल्सो फेवरेट गन है, ये एम पी फोर्टी है। ये सिर्फ क्लोज रेंज में यूज़ हो सकती है और किधर भी नहीं। आप इसको लॉन्ग रेंज में यूज़ करोगे आप मर आप मर जाओगे, वो पक्का मैं गारंटी देता हूँ। इसका रेट ऑफ फायर इतना हाई है, इसका रेट इसका rate of fire U M P से भी ज़्यादा है। इसमें सिर्फ दो अटैचमेंट्स बैठते हैं, मैगजीन जो और फोर ग्रिप। इसमें और कोई दूसरा अटैचमेंट नहीं बैठते, ना स्कोप। सो ये बिल्कुल भी लॉन्ग रेंज गन नहीं है। अगर आपका एम एम पी फोर्टी है और सामने वाला शॉर्ट गन लेके आ रहा है तो भी आप आराम से उसको मार सकते हो। तो जो फोर्थ गन है वो है P ninety. So P P ninety की सबसे खासियत की बात है कि इसकी मैगजीन बहुत लार्ज है। सो आपको ये शॉट ज़्यादा देगी दूसरे गन गन से। लाइक अगर दो जन में बैटल चालू है और मेरे पास पी नाइन्टी उसके पास अगर कोई दूसरी गन है तो उसकी मैगजीन ख़त्म हो जाएगी, मेरी फिर भी बाकी रहेगी, तो मुझे शॉट ज़्यादा मिलेंगे और वो जल्दी मरेगा। इसका मेन फ़ायदा ये है। इसमें सिर्फ मैगजीन और स्कोप बैठता है, फोर ग्रिप मजल साइलेंसर नहीं बैठता है।
बाकी ये भी एकदम बैलेंस गन है और ये एकदम मिड रेंज गन है। आपको इसको, आप इसको लॉन्ग रेंज में ज़्यादा मत यूज़ करो, ना ही शॉर्ट रेंज में करो, मिड रेंज के लिए परफेक्ट गन है, ठीक है। अब आते हैं इसके यूज़ के ऊपर। तो ये हम आ गए ट्रेनिंग मोड में। सो, इधर एक बहुत, बहुत ही बहुत ही ज़्यादा सिंपल मैं चीज़ दिखाऊंगा आपको, एक कंपैरिजन बस। पहले जो गन दो बहुत सेम दिखती है वो यू एम पी और एम पी फाइव, ठीक है। अभी अगर आप जाओगे ना, देखो 126 का डैमेज सीधा अगर बुल्सआई पे लगता है तो 132 का डैमेज। कभी भी यू यू एम पी का डैमेज बहुत मस्त है, एकदम बेसिक गन है। इसका रेंज ऑफ फायर भी देखो कितना मस्त है, सीधा फायर करती है। और ये एम पी फाइव का देखो कैसा है, ठीक ठाक, उतना खास नहीं है, ठीक है। एम पी फोर्टी और दूसरी है पी नाइन्टी। तो अभी मैं आपको पता बोला कि पी नाइन्टी एकदम बैलेंस गन है, तो इसको आप अगर दूर से भी शूट करते हो ना तो देखो इसका बिल्कुल भी रिकॉल नहीं है, इसको आप फायर करो पॉइंट पे ही लगता है। एम पी फोर्टी को स्कोप नहीं हो सकता है, तो आप दूर से बहुत डिफिकल्ट है। आप क्लोजर में जाओ, एम पी फोर्टी को यूज़ करो, खतरनाक। बट एम पी फोर्टी का बस एक बात थोड़ा है कि इसका रेट ऑफ फायर बहुत ज़्यादा है, तो इसका मैगजीन जल्दी ख़त्म होता है। तो मेक श्योर करो कि आपके पास अगर एम पी फोर्टी है तो उसकी बहुत सारी बुलेट्स लेके जा रहे हो, तो ये आप बैटल में अच्छे से कर पाओगे। सो, अब आते हैं कौन सी बेस्ट गन है। तो मेरे हिसाब से मुझे सबसे बेस्ट लगती है एम पी फोर्टी, अगर क्लोज रेंज में कॉम्बैट है तो। और अगर आपको क्लोज रेंज के साथ लॉन्ग रेंज और मिड रेंज में भी अगर आपको एक बैलेंस गन चाहिए तो वो है एक यू एम पी। ये दो गन मेरी सबसे फेवरेट है। एम पी फोर्टी को आप देख सकते हो, इतना मस्त रेट ऑफ फायर है। और यू एम पी का भी आपने देखा हुआ है कैसा फायर है। तो थैंक यू गाइस, वीडियो अच्छा लगा हो तो फिर से बोल रहा हूँ सब्सक्राइब कर देना, सपोर्ट करो गाइस। Thank you.